हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का इस लेक्चर में हम लोग एक न्यू चैप्टर को शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है centroid and centre of gravity. और इससे प्रीवियस वाले चैप्टर में हम लोग फ्रिक्शन को अच्छे से कंप्लीट कर लिए थे। तो दोस्तों, आज के इस चैप्टर में हम लोग centroid क्या होता है उसके बारे में जानेंगे और सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होता है उसके बारे में जानेंगे और फिर होता है सेंटर ऑफ मास, इसके बारे में भी सीखेंगे और फिर centroid and centre of gravity में क्या डिफरेंस है उसके बारे में जानेंगे। तो आज का ये लेक्चर नंबर तीस है जिसमें हम इन सारे टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को जानना है कि centroid क्या होता है। तो दोस्तों, centroid को हम लोग डिनोट करते हैं सी जी, मतलब सी डॉट जी, इससे हम लोग centroid को डिनोट करते हैं। तब हम लोग समझते हैं कि centroid आखिर होता क्या है। तो the point at which whole area of the body और plane is assumed to be concentrated is known as centroid. देखिए दोस्तों, centroid का बेसिकली यही मतलब है कि किसी भी बॉडी का, जिस किसी भी बॉडी का अगर होल एरिया किसी एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उस पॉइंट को हम लोग, उस कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम लोग कहते हैं centroid. मान लीजिए दोस्तों, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, ठीक ना दोस्तों, और इस ऑब्जेक्ट का जो होल एरिया है ये किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है, तो इस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं क्या, तो centroid. तो आई होप आप लोग दोस्तों, आप लोग centroid समझ गए होंगे कि क्या होता है। तो अब इसका सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं, it is applicable to the plane figure. मतलब कि देखिए दोस्तों, ये अप्लीकेबल सारे फिगर के लिए नहीं है, ये सिर्फ प्लेन फिगर के लिए ही एप्लीकेबल है, ठीक है। Which having the area but no volume. और जो प्लेन फिगर जो होता है दोस्तों, उसमें क्या होता है कि एरिया तो होता है लेकिन वॉल्यूम नहीं होता है। और जैसे कि, तो जैसे कि सर्कल, सर्कल में दोस्तों एरिया होता है लेकिन वॉल्यूम नहीं होता है। जैसे कि रिक्टेंगल, ये भी एक प्लेन, प्लेन फिगर है। जैसे कि स्क्वायर, जैसे कि ट्रायंगल, जैसे कि सेमी सर्कल, जैसे कि पॉलीगॉन, ये सारा का सारा दोस्तों एक प्लेन फिगर है जिसमें एरिया तो होता है लेकिन वॉल्यूम नहीं होता है। तो इन सारे फिगर के लिए अप्लीकेबल है आपका क्या, तो centroid. तो दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर एक थर्ड पॉइंट यह कहता है कि it is applicable for the two dimensional figure. हाँ दोस्तों, ये दोस्तों प्लेन फिगर के लिए अप्लीकेबल है और साथ ही में ये अप्लीकेबल है किस डायमेंशन के लिए, तो ये टू डायमेंशनल फिगर के लिए अप्लीकेबल है, थ्री डायमेंशनल फिगर के लिए ये अप्लीकेबल नहीं है। तो ये दोस्तों टू डायमेंशनल फिगर के लिए अप्लीकेबल है। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को centroid समझ में आ गया होगा क्या होता है। अगर एक बार फिर से मैं रिकैप कर देता हूँ कि देखिए देखो, centroid कुछ नहीं है, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर होल का होल एरिया किसी एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उस कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम लोग कहते हैं centroid. और centroid जो होता है वो सारे फिगर के लिए अप्लीकेबल नहीं होता है, वो कुछ ही फिगर के लिए अप्लीकेबल होता है। जैसे कि Circle, rectangle, square, triangle, semi circle, polygon, ये सारे फिगर के लिए एप्लीकेबल होता है, क्योंकि ये सारा का सारा जो फिगर है इसमें ये सब प्लेन फिगर है, जिसमें दोस्तों आपको एरिया तो होता है बट वॉल्यूम नहीं होता है। और एक बात और ये है कि दोस्तों कि इसमें ये सब आपको एप्लीकेबल है टू डायमेंशनल फिगर के लिए आपका ये centroid एप्लीकेबल है। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग centroid तो समझ गए क्या होता है, तो अब हम लोग centre of gravity समझते क्या होता है। Centre of gravity कुछ खास नहीं है इसमें दोस्तों। हम लोग बोले थे कि होल एरिया जिस पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है उस पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, centroid. और इसमें क्या होता है ना दोस्तों कि होल वेट, होल वेट अगर किसी बॉडी का एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उसी कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम लोग कहते हैं centre of gravity. मान लीजिए दोस्तों ये भी कोई ऑब्जेक्ट है और इसका भी हम लोग मानते हैं कि इस वाले पॉइंट पर आ, मेरा होल का होल वेट कंसंट्रेटेड है, तो इसी कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम लोग क्या कर देंगे, centre of gravity, मतलब कि सीजी। और centre of gravity को भी हम लोग दोस्तों सीजी से ही डिनोट करते हैं। और दोस्तों जो centre of gravity है ये आपको सॉलिड फिगर के लिए एप्लीकेबल है, और जो centroid था दोस्तों वो आपको प्लेन फिगर के लिए एप्लीकेबल था, और लेकिन जो centre of gravity है दोस्तों ये आपको सॉलिड फिगर के लिए एप्लीकेबल है। जिसमें क्या क्या होता है दोस्तों, तो सॉलिड फिगर में आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि एरिया भी होता है और वॉल्यूम भी होता है, लेकिन जो प्लेन फिगर होता है दोस्तों उसमें आपका एरिया तो होता है लेकिन वॉल्यूम नहीं होता है। तो ऐसा कुछ फिगर का नाम भी हम बताते हैं दोस्तों, जैसे कि स्पेयर, स्पेयर में वॉल्यूम भी होता है, एरिया भी होता है, जैसे कि हेमिस्फीयर, जैसे कि कोन, जैसे कि क्यूब, जैसे कि क्यूबॉइड, ये सब में दोस्तों आपका एरिया भी होता है और वॉल्यूम भी होता है। डैट मीन्स ये क्या है दोस्तों, तो ये सब सॉलिड फिगर है, मतलब कि एक सब कौन सा डायमेंशन है, तो दोस्तों ये सब थ्री डायमेंशनल फिगर है। तो यहाँ से हम ये भी बात बोल सकते हैं कि ये एप्लीकेबल है आपका थ्री डायमेंशनल फिगर के लिए। तो I hope दोस्तों आप लोग centroid और centre of gravity समझ गए होंगे। तो अब हम लोग पढ़ते हैं centre of mass. तो देखिए दोस्तों, पहले हम लोग बोले थे कि सेंटर जो भी होल वेट है वो अगर किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उसको हम लोग बोलते थे centre of gravity, ठीक है। अब हम लोग बोलेंगे कि किसी भी पॉइंट पर, मतलब कि किसी ऑब्जेक्ट का, मतलब ये मान लीजिए ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट का इस वाले पॉइंट पर हमारा पूरा का पूरा मास अगर कंसंट्रेटेड है तो उस पॉइंट को हम लोग कहते हैं क्या, तो centre of mass. That means देखिए आप डिफिनेशन से देखिए, the point at which the whole mass of the body is assumed to be concentrated, मतलब कि किसी बॉडी का, मतलब किसी बॉडी पर होल का होल मास किसी पॉइंट पर एज्यूम किया जा रहा है कि कंसंट्रेटेड है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, centre of mass. आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो आप लोगों को centre of mass भी दोस्तों समझ में आ ही गया होगा कि किसी भी बॉडी का अगर पूरा का पूरा मास ही कंसंट्रेटेड है किसी पॉइंट पर, तो उसी कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम लोग कहते हैं centre of mass, ठीक है। अब centre of mass of the body is same as the centre of gravity. देखिए दोस्तों ये पॉइंट ये कह रहा है कि जो centre of mass होता है किसी भी बॉडी का वो सेम होता है centre of gravity के। तो और जो होता है दोस्तों कि centre of mass को हम लोग डिनोट करते हैं सीएम से। ये दोस्तों चीफ मिनिस्टर वाला सीएम नहीं है दोस्तों, ये सीएम है, मतलब कि centre of mass है ये।
तो देखिए दोस्तों, जो centroid था उसको हम डिनोट करते थे सी जी से, ठीक है। Centre of gravity था उसको भी डिनोट किए कुछ से सी जी से, लेकिन जो centre of mass है इसको हम डिनोट किए सी एम से, ठीक है दोस्तों। सेंटर centroid क्या होता है दोस्तों कि पूरा का पूरा क्या, तो पूरा का पूरा होल एरिया अगर कंसंट्रेटेड था तो उसको हम बोलते थे centroid. अगर पूरा का पूरा वेट अगर किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उसको बोलते हैं हम centre of gravity. और अगर पूरा का पूरा मास ही किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड है तो उसको हम लोग बोलेंगे centre of mass. तो I hope हम I hope दोस्तों आप लोगों को तीनों टॉपिक समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग एक लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं कि यह centroid और centre of gravity में डिफरेंस क्या है। तो पहला डिफरेंस पढ़ते हैं दोस्तों centre of gravity की तरफ। तो centre of gravity is related to the weight of the body. हाँ, बात तो सही है दोस्तों कि centre of gravity किससे रिलेटेड है, तो centre of gravity आपका वेट से रिलेटेड है। और centroid किससे रिलेटेड है, तो centroid आपका रिलेटेड है एरिया से। यह आपको डिफरेंस तो समझ में आ ही गया होगा। अब हम दूसरा डिफरेंस पढ़ते हैं। Centre of gravity is the point at which whole weight is assumed to be concentrated. वही बात बोल रहा है दोस्तों कि जो centre of gravity है वो होल का होल वेट किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड होता है, और centroid में क्या होता है कि पूरा का पूरा होल का होल एरिया किसी पॉइंट पर कंसंट्रेटेड होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं centroid. तो चलिए दोस्तों दूसरा डिफरेंस भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तब हम लोग तीसरा डिफरेंस की ओर बढ़ते हैं। Center of gravity is applicable for solid figure which having both area and volume. वही बात है दोस्तों कि जो centre of gravity है ये एप्लीकेबल है किस फिगर के लिए, तो सॉलिड फिगर के लिए जिसमें आपको एरिया भी हो और वॉल्यूम भी हो। मतलब क्या, तो थ्री डी फिगर जैसे कि हम बताए थे। और centroid is applicable plane figure which having the only area, मतलब कि किसमें एप्लीकेबल है तो centroid, तो प्लेन फिगर के लिए एप्लीकेबल है जिसमें क्या हो तो ओनली एरिया हो, वॉल्यूम आपका नहीं हो। That means क्या, तो टू डी फिगर। तो इससे हम एक और डिफरेंस बना सकते हैं। देखिए दोस्तों हम नीचे ही बना दिए इसको, और कि it is applicable for three D figure, मतलब वही बात बोल रहे हैं दोस्तों। अब जिसमें एरिया रहेगा वॉल्यूम भी रहेगा तो उसको थ्री डी फिगर भी तो बोल सकते हैं। तो बस वही बात यहाँ पे थोड़ा बड़ा चढ़ा के लिखा गया है। और इसमें भी दोस्तों it is applicable for two D figure. तो अब centre of gravity का कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। तो एग्जांपल जो बताया जैसे स्फीयर, हेमिस्फीयर, कोन, क्यूबाइड, सिलेंडर, ये सब आपको centre of gravity का एग्जांपल है। और centroid का एग्जांपल क्या है, तो rectangle, triangle, square, circle, semi circle, trapezium, etc, ये सब आपको centroid का एग्जांपल है। अब एक लास्ट डिफरेंस दोस्तों पढ़ते हैं क्या होता है। तो from centre of gravity weight is always act in the vertical downward direction. बोल रहा है दोस्तों कि centre of gravity में जो वेट होता है वो ऑलवेज एक्ट करता है किस डायरेक्शन में दोस्तों, तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है।
तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो Centre of Gravity में जो वेट है वो आपको एक्ट करता है, वो किस डायरेक्शन में एक्ट करता है, तो आपको वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है। और centroid में क्या होता है दोस्तों कि जो एरिया होता है वो आपको एक्ट करता है किस डायरेक्शन में, तो इन एनी डायरेक्शन, मतलब कि जो एरिया होता है दोस्तों वो किसी भी डायरेक्शन में एक्ट कर सकता है। क्यों एक्ट कर सकता है दोस्तों, तो जो एरिया होता है ये स्केलर क्वांटिटी होता है, इसलिए किसी भी डायरेक्शन में एक्ट कर सकता है। और जो वेट होता है दोस्तों वो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या एक्ट करता है, तो लेकिन जो वेट होता है वह वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो यहाँ से आप लोगों को यह डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो बस दोस्तों फ़िलहाल की इस वाले वीडियो में यहीं तक। अगला वीडियो में आप लोगों को हम एक्सिस ऑफ सिमेट्रिक ये सब बताएंगे और सीजी में जो न्यूमेरिकल होता है वो सारे भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो बस दोस्तों फ़िलहाल की इस वाले वीडियो में यहीं तक। अगर ये वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है तो शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पे हम mechanics का पूरा का पूरा कंप्लीट कोर्स बना रहे हैं। तो प्लीज़ सपोर्ट करें इस चैनल को। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।